नमस्कार दोस्तों, education clear vision में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे बताने जा रही हूँ कि District Education Officer kaise bane। वर्तमान समय में अधिकतर छात्र छात्राएं प्रशासनिक सेवा के क्षेत्र में जाना चाहते हैं। कुछ लोग IAS, IPS officer, BDO व बीईओ बनना चाहते हैं तो कुछ लोग जिला शिक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं। आप में से काफ़ी लोग District Education Officer बनना चाहते होंगे, लेकिन District Education Officer बनना इतना आसान नहीं है। जिला शिक्षा अधिकारी शिक्षा विभाग में basic shiksha adhikari का एक पद होता है। Basic shiksha adhikari का पद शिक्षा विभाग में सबसे प्रतिष्ठित पद होता है। इस पद के अधिकारी एक संपूर्ण जिले की शिक्षा व्यवस्था का संचालन करता है। Basic shiksha adhikari या जिला शिक्षा अधिकारी जिले के सभी प्राइमरी एवं हाई स्कूल, प्रधानाचार्य, अध्यापकों की जांच करता है। जांच में कमी पाने पर दंड का निर्धारण करता है और शिक्षा व्यवस्था में सुधार करता है। जिला शिक्षा अधिकारी का पद बहुत जिम्मेदारी वाला होता है। तो आज मैं आपको District Education Officer kaise bane के बारे में बताने जा रही हूँ। अगर आप भी शिक्षा विभाग के क्षेत्र में जिला शिक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि बीएसए के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें। District Education Officer क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि DEO किसे कहते हैं। राज्य सरकार शिक्षा व्यवस्था के संचालन के लिए प्रत्येक जिले में जिला शिक्षा अधिकारी यानी DEO की नियुक्ति करती है। शिक्षा विभाग में इनका पद सर्वोच्च होता है। DEO संपूर्ण जिले की शिक्षा व्यवस्था का संचालन करता है। जिले के अंतर्गत स्थापित सभी सरकारी प्राथमिक विद्यालय व अन्य उच्च विद्यालयों की जांच करता है तथा जांच में कमी पाने पर सुधार करता है। सभी प्रधानाध्यापकों, एक अध्यापक की उपस्थिति एवं कार्यों का निरीक्षण करता है। निरीक्षण के दौरान कार्यों में त्रुटि या अनुपस्थिति पाने पर दंड का निर्धारण भी करता है। इसके अलावा शिक्षा के विकास के लिए चलाई जा रही योजनाओं, मुफ्त पुस्तक वितरण, यूनिफॉर्म तथा मध्याह्न भोजन की जांच करता है। जांच के दौरान कमी पाने पर प्रधानाध्यापक के खिलाफ कार्रवाई करता है। District Education Officer बनने के लिए क्वालिफिकेशंस क्या-क्या होनी चाहिए ये जान लीजिए। सबसे पहले आपको 12वीं कक्षा किसी भी स्ट्रीम में पास करना होगा। 12वीं के बाद किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से किसी भी विषय में स्नातक पास करना होगा। जिला शिक्षा अधिकारी के लिए ग्रेजुएशन अनिवार्य है। इसमें उम्र सीमा क्या होनी चाहिए ये जान लीजिए। उम्मीदवार की न्यूनतम उम्र 21 वर्ष तथा अधिकतम उम्र 40 वर्ष की होनी चाहिए। अधिकतम उम्र सीमा में आरक्षित वर्ग एससी एसटी के लिए उम्मीदवारों को छूट मिलती है। District Education Officer kaise bane? District Education Officer बनने के लिए सबसे पहले आपको 12वीं पास करना होगा। उसके बाद मान्यता प्राप्त विद्यालय से ग्रेजुएशन प्राप्त करना होगा। ग्रेजुएशन पास करने के बाद राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित सिविल सर्विस एग्जाम के लिए आवेदन करना होगा, क्योंकि District Education Officer की भर्ती राज्य सरकार सिविल सर्विस एग्जाम के माध्यम से करती है।
आप जिस राज्य में जिला शिक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं उस स्टेट के पीएससी द्वारा आयोजित सिविल सेवा परीक्षा के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद सिविल सर्विस एग्ज़ाम पास करना होगा। राज्य लोक सेवा आयोग सिविल सेवा परीक्षा को तीन चरणों में आयोजित करती है। सर्वप्रथम प्रारंभिक परीक्षा देनी होती है या लिखित परीक्षा होती है। इस एग्ज़ाम को उत्तीर्ण करना होगा। प्रीलिम्स एग्ज़ाम पास करने के बाद मुख्य परीक्षा होती है। मुख्य परीक्षा के बाद साक्षात्कार होता है। मेंस एग्ज़ाम पास करने वाले उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। इंटरव्यू पास करने वाले अभ्यर्थियों का चयन जिला शिक्षा अधिकारी पद के लिए होता है। District Education Officer की सैलरी कितनी होती है? आपके मन में एक सवाल होगा कि District Education Officer की सैलरी कितनी होती है। एक जिला शिक्षा अधिकारी की सैलरी प्रति माह नौ हज़ार तीन सौ रुपये से चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये होती है। इसके अलावे ग्रेड पे चार हज़ार आठ सौ रुपये प्रति माह मिलता है। वेतन के अलावे सेवानिवृत्त होने पर पेंशन और अन्य सुविधाएं मिलती हैं। कुल मिलाकर एक जिला शिक्षा अधिकारी DEO का वेतन अच्छा खासा होता है। अब आप जान लीजिए जिला शिक्षा अधिकारी के कार्य क्या होते हैं। संपूर्ण जिले की शिक्षा व्यवस्था का संचालन करना, सरकारी प्राइमरी स्कूल और हाई स्कूलों की जांच करना और जांच में कमी पाने पर सुधार करना, सरकारी स्कूल के प्रधानाचार्यों और अध्यापकों की उपस्थिति और कार्यों की जांच करना, जांच में अध्यापकों की उपस्थिति में गड़बड़ी पाने पर उनका हाजिरी काटना, शिक्षकों के कार्यों में कमी पाने पर दंड का निर्धारण करना और इनका मुख्य काम संपूर्ण जिले के विद्यालयों की शिक्षा व्यवस्था की देखरेख करना है।